नेशनलिज्म एंड globalisation के बीच कॉन्ट्राडिक्शन है क्या? अब मान लीजिए कोई टूरिज्म को डेवलप कर रहा है, कोई मुझे बताएं कि टूरिज्म एक प्रकार से मानव को एक वैश्विक मानव बनने के लिए अवसर देता है टूरिज्म, लेकिन क्या वो अपनी आइडेंटिटी गंवा देता है क्या? कभी नहीं गंवाता है। और इसलिए मैं इसको एक प्रकार से एक्सपांशन मानता हूं, मैं कॉन्ट्राडिक्शन नहीं मानता हूं। एक मानव का विश्व मानव बनने की दिशा की एक प्रक्रिया मानता हूं। कॉन्ट्राडिक्शन तो तब होता है कि जब व्यक्ति अपने नेशनलिज्म के ईगो को लेकर के दुनिया को नकारता है, दुनिया के सामने संघर्ष का मूड बनाता है, तब जाकर के संकट पैदा करता है। जो दुनिया को अपनी मानने की कोशिश करता है, संवाद को बढ़ावा देता है, वहां संघर्ष की कभी संभावना नहीं होती है। और इसलिए एक ऐसा मैनिफेस्टेशन है, और मैं मानता हूं इसको हमने बल देना चाहिए। और मैं जिस परंपरा से आया हूं और जिस सांस्कृतिक विरासत का Japan को भी लाभ मिला है, अगर बुद्ध को हम देखें तो बुद्ध एक नेशन को रिप्रेजेंट करते थे, लेकिन ग्लोबल इन्फ्लुएंस के लिए वो सफल हुए। न कभी उनके नेशनल कैरेक्टर को कॉन्फ्लिक्ट आया, न उनके ग्लोबल इन्फ्लुएंस को कॉन्ट्राडिक्शन हुआ। और आज अपनापन Japan के साथ मैं भी महसूस करता हूं, Japan भी भारत के साथ अपनापन महसूस करता है। और हम उस सांस्कृतिक विरासत के धनी हैं जहां पर सारे ब्रह्मांड को परिवार मानने की कल्पना है। हम इस, इस विचार के लोग, हम जय जगत कहने वाले लोग हैं, हम वसुधैव कुटुंबकम अपनी बात बताने वाले लोग। दुनिया में आज टेक्नोलॉजी के द्वारा ही कहा जा रहा है कि इट्स अ ग्लोबल विलेज, ये शब्द प्रयोग हो रहा है। लेकिन मैं जिस परंपरा से आया हूं, जहां वेद काल में वसुधैव कुटुंबकम, पूरा विश्व एक परिवार है, उस फिलॉसफी को लेकर के हम बड़े हैं। और इसलिए मेरे लिए नेशनलिज्म एंड अपनी राष्ट्रभक्ति, पैट्रियोटिज्म, इसका मैनिफेस्टेशन है पूरे विश्व को अपने बाहुपाश में लेने का। There is no contradiction at all.